अस्सलाम वालेकुम Students, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है बिस्मा असगर और आप और मैं मिलके सॉल्ट्स की प्रिपरेशन की बात कर रहे थे। इसी सॉल्ट्स की प्रिपरेशन में हम मज़ीद चलेंगे और आज देखेंगे कि कौन से और तरीके हैं जिससे सॉल्युबल सॉल्ट्स प्रिपेयर होते हैं और साथ ही साथ इनसॉल्युबल सॉल्ट्स को प्रिपेयर करने का कौन सा तरीका है। मुश्किल कुछ भी नहीं है, समझ के चलें तो हर चीज़ ही आसान हो जाती है। थोड़ा सा मेरे साथ लिखिएगा भी, प्रैक्टिस भी कीजिएगा, ज़्यादा अच्छी समझ आएगी, लेकिन कॉन्सेप्ट समझने पे सबसे पहले अपना फोकस रखें। तो आए चलते हैं लेक्चर की तरफ। तो जी Students, हम पढ़ रहे थे कि कैसे हमने सॉल्ट्स को तैयार करना है, सॉल्ट्स की प्रिपरेशन किस तरह से करनी है। सॉल्ट्स की प्रिपरेशन के दो तरीके हैं। सबसे पहला मैंने आपको बताया कि सॉल्युबिलिटी चेक करनी है और साथ ही साथ इनसॉल्युबल, यही दो तरीके हैं। सॉल्युबिलिटी जो जब जब हम चेक करते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि हमारा जो सॉल्ट है वो वाटर में या किसी भी सॉल्वेंट में डिज़ोल्व हो सकता है। और जब हम कहते हैं कि सॉल्ट इनसॉल्युबल है तो इसका मतलब है कि वो डिज़ोल्व नहीं हो सकता। अभी हमने दो रिएक्शंस को डिस्कस किया था पिछले लेक्चर में, जिसमें एक था डायरेक्ट डिस्प्लेसमेंट, मेटल को डिस्प्लेस करवाया, हाइड्रोजन क्लोराइड या कोई भी एसिड लिया, हाइड्रोजन डिस्प्लेस हुई, मेटल जाके अटैच हो गई। दूसरा था न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। आज हम मज़ीद रिएक्शंस पढ़ेंगे और देखेंगे कि सॉल्ट को प्रिपेयर करने के और कितने तरीके हैं। अब वैसे तो आपको ये सारे रिएक्शंस नज़र आ रहे हैं, आपने इनसे घबराना नहीं, परेशान नहीं होना। वन बाय वन हम इन सबको लेके चलेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि ये कितने ईजी रिएक्शंस हैं। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कि सॉल्युबल सॉल्ट्स की प्रिपरेशन किस तरह से करनी है। सॉल्युबल सॉल्ट्स की जब हम प्रिपरेशन की बात करेंगे तो अभी हमारे पास एक और तरीका है कि उसमें हम क्या करते हैं, by the reaction of an acid and metallic oxide. Acid का रिएक्शन करवाना है मेटेलिक ऑक्साइड से। Students, आपको याद होगा हमने बात की थी कि मेटल और नॉन मेटल ऑक्साइड्स बनाते हैं और वो ऑक्साइड्स या तो एसिडिक होते हैं या बेसिक होते हैं। अगर ये एसिड है और जो वाकई वो है, हमने पहले ही बात की कि एच सी एल और एच टू एस ओ फोर बहुत इंपॉर्टेंट एसिड्स हैं, ये बात हमने याद रखनी है, भूलनी नहीं है, भूलने के काबिल बातें ये हैं ही नहीं। अच्छा, एच टू एस ओ फोर आपके पास एसिड है, साथ मैंने लिखा हुआ है कॉपर ऑक्साइड। अब हमने ये देखना है कि हमारे पास कॉपर ऑक्साइड क्या चीज़ है। Students जब इस तरह का रिएक्शन करते हैं ना तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको लगता है कि बड़ी कोई अनोखी सी चीज़ है, मुश्किल चीज़ है, नहीं होगी। लेकिन आप गौर करें कि आपके पास ये जो रिएक्शन दिया हुआ है इसमें कॉपर ऑक्साइड है, कॉपर एक मेटल है। मेटल ऑक्साइड्स और नॉन मेटल ऑक्साइड्स का एसिडिक और बेसिक बिहेवियर हमने पढ़ा था और हमने ये चीज़ देखी थी कि जो आपका मेटल ऑक्साइड होता है वो हमेशा बेस होती है।
उसका बेसिक बिहेवियर होता है। इसका मतलब ये हुआ कि आपके पास एक जगह तो एसिड है, दूसरी बेस है। एसिड और बेस का रिएक्शन हमेशा क्या कहलाता है? न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। ये बात आप लोगों ने याद रखनी है कि न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है, मैं आपके पास हाइड्रोक्साइड की कोई बेस दे दूं और डायरेक्ट उसके ऊपर हेडिंग दे दूं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन की, या मैं कोई ऑक्साइड दे दूं तो भी आप पता कर सकते हैं। अगर आपको ये पता है कि मेटेलिक ऑक्साइड यूज हो रहा है या नॉन मेटेलिक ऑक्साइड है। H two S O four strong acid है, इंपॉर्टेंट एसिड है, ये बातें हम बहुत दफ़ा कर चुके हैं, अब हमें ये बातें याद हो गई हैं, जिसकी वजह से हमें पता है कि एक ये हो गया एसिड। दूसरी तरफ लिखा हुआ ऑक्साइड, हमने ऑक्साइड्स भी पढ़े थे और हमने बात की थी कि मेटल के ऑक्साइड्स बेसिक होते हैं। अब मुझे आप बताएं, अगर एसिड और बेस को रिएक्ट करवा रहे हैं तो क्या वो फिर से न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन ना हुआ? तो हेडिंग डिफरेंट है, रिएक्शन वही है। पिछली दफ़ा हमने जो बेस यूज़ की थी उसमें हाइड्रोक्साइड था, इस दफ़ा हम ऑक्साइड वाली बेस यूज़ कर रहे हैं जिसके अंदर ऑक्सीजन है। तो एसिड है, बेस है, जब रिएक्शन करवाना है इसको फिर से आपने वही न्यूट्रलाइजेशन कहना है जिसके अंदर वाटर बनेगा ही बनेगा। तो देखा आपने, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन में वाटर फॉर्मेशन लाजमी होती है। It doesn't matter that your base has hydroxide ion और not, it does not matter. ठीक है, अब कैसे हमारे पास ये वाटर आया कि देखें आपके पास बेस में ऑक्सीजन मौजूद है और आपके पास एसिड में हाइड्रोजन मौजूद है। हाइड्रोजन और आपकी ऑक्सीजन जब मिलती हैं तो ये दो चीज़ें ही तो हैं जो हमें वाटर बनाने के लिए चाहिए। हमने कर दिया इन दोनों चीज़ों को कंबाइन, आपका ये रिएक्शन फिर से हो गया न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, वाटर निकल गया। वाटर निकलने के बाद सॉल्ट फॉर्मेशन की बात करते हैं तो सॉल्ट फॉर्मेशन में हमने अटैच करना होता है पॉजिटिव चार्जेस को नेगेटिव चार्जेस से। कॉपर मेटल है, मेटल हमेशा पॉजिटिव चार्ज बनाएगी, ये बात तो मेरे Students को अब याद हो गई होगी। कॉपर ने बनाना है पॉजिटिव और साथ ही साथ सल्फेट, सल्फेट आपको मैंने बताया था कि एस ओ फोर इकट्ठा जिधर भी लिखा होगा सल्फेट आयन है, उसको अलहदा अलहदा नहीं करना। सल्फेट के ऊपर होता है नेगेटिव चार्ज, प्रिसाइजली बात करें तो सल्फेट के ऊपर है टू माइनस का चार्ज और आपके कॉपर के ऊपर है टू प्लस का चार्ज। जब ये दोनों मिलेंगे तो आपके पास बनेगा कॉपर सल्फेट। क्यों? क्योंकि कॉपर है आपके पास टू पॉजिटिव चार्ज वाला और सल्फेट है आपके पास टू माइनस चार्ज वाला। जब सेम चार्जेस होते हैं उनका इफेक्ट कैंसिल आउट हो जाता है, इस वजह से कोई नंबर नहीं लिखा आता और इस तरह से आपके पास सॉल्ट बन गया। देखा आपने, फिर से आयोनिक कंपाउंड है, फिर से पॉजिटिव नेगेटिव चार्जेस वाला है और फिर से न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है। न्यूट्रलाइजेशन में वाटर बनता ही बनता है, ये बात आपने याद रखनी है। It doesn't matter आपकी बेस हाइड्रोक्साइड वाली है या आपकी बेस ऑक्साइड है।
बेस होना ज़रूरी है एसिड के साथ। जब एसिड और बेस मिलेंगे तो वाटर बनता ही बनता है, ये बात आपने भूलनी नहीं है। ये हमने न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन फिर से पढ़ा है, लेकिन इस दफ़ा हमने क्या किया कि पहले बेस हमने हाइड्रोक्साइड वाली यूज़ की थी, इस दफ़ा हमने ऑक्साइड वाली यूज़ कर ली। और क्योंकि मेरे सारे केमिस्ट्स को पता है कि मेटल ऑक्साइड्स हमेशा बेसिक इन कैरेक्टर होते हैं, इस वजह से हमने कह दिया कॉपर ऑक्साइड हमारे पास क्या है, बेस। तो वही न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है, कुछ भी नया नहीं है, बेस ही दोबारा यूज़ किया एसिड के साथ और हमने उसका रिएक्शन करवा दिया। न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन तो वैसे ही हम सबको याद है। एक और रिएक्शन है हमारे पास एसिड और कार्बोनेट के दरमियान में। अब ये वाला वो रिएक्शन है जो हमने पढ़ा था जब हम एसिड की प्रॉपर्टीज भी पढ़ रहे थे, तो इसी वजह से अब यहाँ पे आपकी थोड़ी सी रिवीजन होगी। मैंने आपको बताया था कि एक चीज़ याद रखनी है, अगर आपको रिएक्टेंट्स में कहीं भी सी ओ थ्री नज़र आए तो इसका मतलब है कि आपका प्रोडक्ट कार्बन डाइऑक्साइड लाजमी होगा। तो ये देख लें, सी ओ थ्री था तो हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड आ गया, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ दूसरा हमारे पास कौन सा कॉमन प्रोडक्ट है, वाटर। वाटर आ गया, कार्बन डाइऑक्साइड आ गया, पीछे जो चीज़ें रह गई उनको मिला देना है। सॉल्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस का मिलना क्योंकि ज़रूरी है, तब जाके आपका सॉल्ट बनता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, आप देखें हमने सी ओ थ्री से कार्बन डाइऑक्साइड बना दी, इस एच से और इधर से ही निकलते हुए ऑक्सीजन से हमने बना दिया वाटर। अब हमारे पास क्या चीज़ रह गई है, ये सोडियम रह गया है और साथ ही साथ यहाँ से नाइट्रेट आयन रह गया है। नाइट्रेट आयन और सोडियम आयन, सोडियम पॉजिटिव होता है, कौन से ग्रुप का एलिमेंट है आप सबको याद आ गया होगा, फर्स्ट ग्रुप का एलिमेंट है। ट्वेंटी एलिमेंट्स याद कर लें, आराम से ये चीज़ याद हो जाएगी। सोडियम पे है प्लस का चार्ज, आपके उस नाइट्रेट पे होता है माइनस का चार्ज, ये देख लें प्लस का चार्ज सोडियम पे, नाइट्रेट पे माइनस का, प्लस माइनस के चार्जेस कंबाइन हुए हैं, आपके पास प्रोडक्ट बन गए जिसको हम कहते हैं सॉल्ट। और इस तरह से फिर से आपने देख लिया कि सॉल्ट की फॉर्मेशन हो गई। सॉल्यूबल सॉल्ट्स को प्रिपेयर करने के हमने तीन चार बड़े इंपॉर्टेंट तरीके पढ़े। सबसे पहला ये था डायरेक्ट डिस्प्लेसमेंट, हमने डिस्प्लेस करवाया था हाइड्रोजन को एसिड में से और मेटल अटैच करा दिया था। मेटल एसिड के साथ रिएक्ट करेगी, कॉमन प्रोडक्ट है हाइड्रोजन गैस, ये बात आपने नहीं भूलनी। दूसरा और तीसरा तरीका बिल्कुल सेम न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, हमने न्यूट्रलाइजेशन में पढ़ा हाइड्रोक्साइड बेस यूज़ की तो भी न्यूट्रलाइजेशन में वाटर और सॉल्ट बन गया, और साथ ही अगर हमने ऑक्साइड यूज़ किया मेटल ऑक्साइड वो भी बेस है तो भी हमारे पास सॉल्ट और वाटर बन गया। फिर कार्बोनेट और एसिड के दरमियान रिएक्शन पढ़ लिया, नाइट्रिक एसिड है, फिर आपके पास कार्बोनेट है, कार्बोनेट हो सी ओ थ्री हो और कार्बन डाइऑक्साइड ना बने, ऐसा हो नहीं सकता। कार्बन डाइऑक्साइड एक प्रोडक्ट बना दिया, वाटर दूसरा कॉमन प्रोडक्ट है, ये बात आप लोगों को पहले से पता थी। तो जो चीज़ें रह गई पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस वाली वो हमने अटैच की और हमारे पास यहाँ पे बन गया सॉल्ट।
तो Students, ये वो सारे तरीके थे जिनसे हम सॉल्यूबल सॉल्ट्स बनाते हैं। अगर मुश्किल लग रहा है तो एक दफ़ा पेपर पे लिख के खुद प्रैक्टिस करो, खुद लिखो, खुद अपने आप को समझाओ कि क्या चीज़ें पढ़ी हैं। और अगर आप लोगों को अभी समझ नहीं आ रही, यही चीज़ें समझ नहीं आ रही, तो फिर आप रुक जाएं, ब्रेक दें अपने आप को। थोड़ा सा ब्रेक देंगे तो chemistry समझना बहुत ही आसान हो जाएगा। मुश्किल नहीं है, वही चीज़ें हैं, ये सारी की सारी चीज़ें मैं आपको पहले भी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन क्या नहीं पढ़ा था? पढ़ा था हमने। ये भी पढ़ा था मेटल का एसिड से रिएक्शन हो तो क्या होता है, और ये भी पढ़ा था कि मेटल का कार्बोनेट से रिएक्शन हो तो क्या होता है। देख लें, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर आपका कॉमन प्रोडक्ट है। ये तो तरीके थे हमारे पांच जिनमें हमने क्या किया कि हमने सॉल्यूबल सॉल्ट्स प्रिपेयर किए, सॉल्यूबल सॉल्ट्स प्रिपेयर किए और उनको फिर एवेपोरेशन से और दूसरे तरीकों से हमने सेपरेट कर लिया। वो बात मैं थोड़ी देर बात करूंगी। अभी हम बात करेंगे प्रिपरेशन ऑफ इनसॉल्यूबल सॉल्ट्स की। वो सॉल्ट्स जो सॉल्यूबल नहीं होते, जो नहीं मिक्स हो सकते वाटर के अंदर। इनसॉल्यूबल सॉल्ट्स को प्रिपेयर करने का तरीका ये होता है, बहुत ही इजी सा तरीका है हमारे पास। हमने क्या करना है, दो ऐसे सॉल्ट ले लेने हैं जो सॉल्यूबल हैं, दो ऐसे सॉल्ट जो वाटर में डिसॉल्व हो सकते हैं, मिक्स हो सकते हैं। गौर से सुनिए मेरी ये बात, आपने दो ऐसे सॉल्ट लेंगे कि जो वाटर में डिसॉल्व हो सकते हैं, मिक्स हो सकते हैं। उनका आपस में जब रिएक्शन करवाएंगे तो वो एक दूसरे के साथ जुड़ जाएंगे, अपना अपना जो उनका कंपाउंड था वो टूटेगा, एक नए सॉल्ट बन जाएंगे। और वो जो नए सॉल्ट बनेंगे उसके बारे में आपने याद रखना है, एक सॉल्ट होगा जो सॉल्यूबल होगा और एक होगा जो इनसॉल्यूबल होगा। ये बात समझ आई कि आपके पास इनसॉल्यूबल सॉल्ट्स प्रिपेयर करने के लिए क्या तरीका है कि सबसे पहले आपने लेने हैं दो सॉल्यूबल सॉल्ट्स जो मिक्स हो सकते हैं वाटर में, उनका रिएक्शन करवाएंगे। जब उनका रिएक्शन आपस में करवाएंगे तो आपके पास दो सॉल्ट्स मजीद बनेंगे, उनमें से एक सॉल्ट सॉल्यूबल होगा, एक सॉल्ट इनसॉल्यूबल होगा। इस तरह से वो इनसॉल्यूबल सॉल्ट आपके पास आ जाएगा। अब आप कहेंगे कि मिस इतनी मुश्किल में पढ़ना ही क्यों, सॉल्यूबल तरीके से इतने तो प्रिपेयर कर लिए, फिर से सॉल्ट्स मिला के नया सॉल्ट क्यों बनाना है? तो Students, chemistry है, हम हम कोई चीज़ छोड़ दें ऐसा तो हो नहीं सकता। साइंटिस्ट नहीं छोड़ते, केमिस्ट नहीं छोड़ते जब तक कि उनको हर चीज़ पता ना चल जाए। और आप भी क्योंकि छोटे केमिस्ट हैं हमारे, इस वजह से आपने इस बात को गौर से सुनना है। हम बना रहे हैं इनसॉल्यूबल सॉल्ट्स क्योंकि सॉल्ट इंपॉर्टेंट है, सॉल्ट सॉल्यूबल हो या इनसॉल्यूबल हो, हर सॉल्ट इंपॉर्टेंट है। हर सॉल्ट की मैन्युफैक्चरिंग का हमने तरीका समझना ही समझना है। तो जो हमारे पास पहला रिएक्शन है, देखें इसको करना किस तरह से है। यहाँ पे आपके पास सिल्वर नाइट्रेट है और साथ ही साथ सोडियम क्लोराइड है। याद आ गया, ये दोनों सॉल्ट्स हैं। सिल्वर के ऊपर देख लें पॉजिटिव चार्ज है, नाइट्रेट के ऊपर देख लें नेगेटिव चार्ज है। सोडियम क्लोराइड में सोडियम पे पॉजिटिव चार्ज है, क्लोराइड पे नेगेटिव चार्ज है। अब हम क्या करेंगे, बहुत ही आसान तरीका है। सिल्वर नाइट्रेट का पॉजिटिव पार्ट और सोडियम क्लोराइड का नेगेटिव पार्ट, इन दोनों को कर देंगे अटैच, ठीक है।
इन दोनों को अटैच करने से हमारे पास एक नया सॉल्ट बन जाएगा जिसको कहते हैं सिल्वर क्लोराइड, जो आप ये देख सकते हैं। पीछे हमारे पास क्या चीज़ें रह जाएंगी, हमारे पास रह जाएगा सोडियम, सोडियम क्लोराइड का पॉजिटिव पार्ट और सिल्वर नाइट्रेट का नेगेटिव पार्ट नाइट्रेट। आपने इन दोनों को भी जोड़ देना है। इन दोनों को जोड़ने से आपके पास एक नया सॉल्ट बन गया सोडियम नाइट्रेट, जो आपको नजर आ रहा है। ठीक है, तो आपने क्या करना है कि ऑलरेडी बने हुए सॉल्ट्स हैं उनको सिर्फ डिस्प्लेसमेंट करवानी है। एक सॉल्ट में जो पॉजिटिव चीज़ है उसको दूसरे सॉल्ट के नेगेटिव से अटैच करवा दो और उसी सॉल्ट में जो नेगेटिव है उसको दूसरे सॉल्ट के पॉजिटिव से करवा दो, डिस्प्लेसमेंट करवा दो, इंटरचेंज करवा दो, जो सॉल्ट्स पहले बने उनको इंटरचेंज कराओ और आपके पास नए प्रोडक्ट्स बन जाएंगे। हमने बात की थी दो सॉल्युबल सॉल्ट्स यूज करने से एक सॉल्युबल होगा, एक इनसॉल्युबल होगा। अब इनमें से बात कर लेते हैं सॉल्युबल कौन सा है। सिल्वर क्लोराइड आपका इनसॉल्युबल सॉल्ट है, ये बात आपने याद रखनी है। सिल्वर क्लोराइड इनसॉल्युबल सॉल्ट है और सोडियम नाइट्रेट आपका सॉल्युबल सॉल्ट है। इस रिएक्शन से इसका मतलब है कि हम सिल्वर क्लोराइड को बनाने की कोशिश कर रहे थे, तो बन भी गया सिल्वर क्लोराइड। देखा, अगला रिएक्शन देख लें, सोडियम कार्बोनेट का कॉपर सल्फेट के साथ रिएक्शन। दोनों सॉल्ट्स हैं, सोडियम के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, कार्बोनेट के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, कॉपर के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, सल्फेट के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, जिससे सब पता लग रहा है कि ये भी सॉल्ट्स हैं। अब हमने एक सॉल्ट का पॉजिटिव दूसरे के नेगेटिव से अटैच करना है, तो सोडियम को सल्फेट से अटैच करो, सोडियम सल्फेट बन गया। साथ ही साथ आपने कार्बोनेट को कॉपर से अटैच कर देना है और आपने बना देना है कॉपर कार्बोनेट। तो ये हमारे पास दूसरे सॉल्ट्स बन गए। अब इनमें से भी एक सॉल्युबल है और एक इनसॉल्युबल है, और ये है आपका टास्क कि आप लोगों ने ये देखना है कि इनमें से कौन सा सॉल्युबल है और कौन सा इनसॉल्युबल है। जब भी आपको टास्क दिया जाए उसको उसी वक्त सॉल्व करने की कोशिश किया करें, क्योंकि जब आप उसको उसी वक्त सॉल्व करते हैं तो वो चीज़ें आपको याद रह जाती हैं। खुद से सॉल्व की हुई, खुद से पढ़ी हुई चीज़ हमेशा याद रहती है, कभी नहीं भूलती, इसलिए याद रख लेना है आपने। इन रिएक्शन से डरना नहीं है, इनको दोबारा लिखें, बार बार लिखें, मैथ्स की तरह इनकी प्रैक्टिस किया करें और कॉन्सेप्ट समझ लें। कॉन्सेप्ट जिसको आता होगा वो रिएक्शन तीन चार दफ़ा लिखेगा ना, उसको सारा का सारा याद हो जाएगा। तो सॉल्ट्स की प्रिपरेशन हम पढ़ रहे थे, सॉल्ट्स की प्रिपरेशन हमने बात की सॉल्युबल तरीके से होती है और इनसॉल्युबल तरीके से होती है। सॉल्युबल के एक तरीका डायरेक्ट डिस्प्लेसमेंट, मेटल यूज़ कर लिया, हाइड्रोजन गैस लिबरेट हो गई। दूसरा तरीका हमारे पास न्यूट्रलाइजेशन, एसिड और बेस एक दूसरे के साथ रिएक्ट करेंगे, सॉल्ट बनेगा और वाटर निकल आएगा। ऑक्साइड यूज़ करें या हाइड्रोक्साइड यूज़ करें, एक ही बात है। तीसरा तरीका कार्बोनेट यूज़ कर लें, कार्बोनेट को एसिड के साथ रिएक्ट करवाएं, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर निकलेगा और साथ में जो भी चीज़ प्रेजेंट है वो सॉल्ट बन जाएगी। लास्ट में इनसॉल्युबल सॉल्ट्स को प्रिपेयर करने के हमने तरीके देखे और उसमें क्या था, दो सॉल्युबल सॉल्ट्स का रिएक्शन करवाएं, सॉल्युबल और इनसॉल्युबल आपके पास प्रोडक्ट्स में बन जाएंगे। इस तरह से रिएक्शन करवाने से क्या होगा, सिर्फ आपने ये करना है कि ऑलरेडी जो सॉल्ट्स प्रेजेंट हैं उनको एक दूसरे की जगह से हिला दें, एक सॉल्ट का पॉजिटिव दूसरे के नेगेटिव से अटैच कर दें, इस तरह आपके पास नए सॉल्ट्स बन जाएंगे। और जो आखिरी रिएक्शन हमने किया जिसमें सोडियम कार्बोनेट कॉपर सल्फेट के साथ रिएक्ट करके कॉपर, अ, कार्बोनेट और सोडियम सल्फेट बनाता है, इसमें अब आपका टास्क है कि आप लोगों ने देखना है कि सॉल्युबल कौन सा सॉल्ट है और इनसॉल्युबल कौन सा सॉल्ट है।
तो जी Students, देखा आपने कितना इजी था। सिर्फ वही चीज़ें हैं, वही सॉल्ट्स हैं, वही एसिड्स हैं, वही बेसेस हैं, वही चीज़ें जो पहले पढ़ी हैं उनको हमने अब कर देना एक दूसरे के साथ रिएक्ट और हमने सॉल्ट्स बना लेने हैं। बड़े आराम से हमने आज फिर से न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन पढ़ा मेटेलिक ऑक्साइड यूज़ करके, और साथ ही साथ कार्बोनेट का रिएक्शन भी पढ़ लिया और ये भी देख लिया कि इनसॉल्युबल सॉल्ट्स किस तरह बनते हैं। बातें तो मैं इन चीज़ों पे जितनी भी चाहूँ कर लूँ, लेकिन होगा ये कि आप बोर हो जाएंगे और आपको समझ नहीं आएगा। तो जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, सिखाई हैं, आप उन्हीं की प्रैक्टिस करें, उसको लिखें बार बार। लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं इस पर एम्फसाइज करती हूँ, इसीलिए करती हूँ कि लिखेंगे तो याद रह जाएगा। सबसे पहले कॉन्सेप्ट लें कि क्या हो रहा है और उसके बाद उस रिएक्शन को लिखें और उसको समझें। हम मज़ीद बात करेंगे कि इसमें कैसे हमने इन सॉल्ट्स को एक्सट्रैक्ट किया है, लेकिन अभी यहीं तक था। आप इन केमिकल रिएक्शंस को समझें। तब तक हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।